नमस्कार मैं हूँ प्रग्या बिहारी न्यूज में आपका स्वागत है खबरों के ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर दियालेट नामांकन को प्रथम चयन सुझी जारी मदूर भंडारकर की फिल्म में दिखेगी बिहार की आईशा पटना एयरपोर्ट पर लगेगी कैट वन एप्रोच लाइट पुर्व उप मुखे मंद्री को मिला हवास खाली करने का नोटिस तो भढ़के बीजेपी प्रदेश अध्यवश अस्वी ने रवी सासरी को दिया जवाब इसके साथ ही बरते हैं साम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से डियलेट नामांकन को प्रथम चैन सूची जारी बिहार बोर्ट की ओर से डियलेट संयुक्त परिक्षा 2022 में नामांकन को लेकर प्रथम सूची जारी कर दी गई है उसके बाद अगर सीटे खाली रह जाती है तो बोर्ट के द्वारा स्पोर्ट एडमिशन करवाने का मौका परिक्षार्थियों को दिया जाएगा जानकारी के लिए बता दे कि अमेधा सूची जात्रों के स्कोर बोर्ट के द्वारा जारी की गई है इसके लिए उनिवर्सिटी के ओर से के प्रिंसिपल्स और अध्यक्षों को लेटर भेज कर साफ दिशा निर्देश दिया गया है जारी करिया जानकारी दी गई है कि बिहार सरकार के दौरा वैशाली के डियम की रिपोर्ट पर उन अंचला धिकारी को निलंबित कर दिया गया गया है जो लापडवा और गयर जिम्मेदार है बता दे कि बिहार सरकार के दौरा जिस अंचला धिकारी को निलंबित किया गया है उनमें हाजीपूर के अंचला धिकारी मुकुल कुमार जहां है अंचला धिकारी के खिलाफ वैसाली के डियम के दौरा 24 सितंबर 2022 को रिपोर्ट भेज कर कहा गया था कि बिना सूचना दिये बैठक से अनुपस्तित रहने दाखिल खारिज के काफी मामले लंबित रखने इस पस्टिकरन का जवाब नहीं देने आबदा प्रवंधन के आठ करो 86,35,000 की उपयोगिता प्रमान पत्र जमान नहीं करने जैसे कहीं संगीन आरोप लगाए गए थे भारत माला परियोजना के तहट पतना में रास्ट्रिय राजमार्ग 149 का निर्मान किया जाएगा जो धनर हुआ वा फतुआ आंचल की भूमी पर बनाया जाएगा इस सरक का आयोजन कर मुआवजा दिया जा चुका है और फिलहाल यह प्रक्रिया लगातार जारी है इस सरक के निर्मान होने से उतरप्रदेश 36 गर जारकन जैसे राज्यों तक जाने में आसानी हो जाएगी बता दे कि फिलहाल रास्ट्रिय राजमार्ग 149 सरक दो लेन में है जिसे फोर्ले में तबदील कर दिया जाएगा सीबी आई की विशेश अदालत ने बैंक प्रबंध को भेजा जेल बिहार के पटना है सिथ सीबी आई के एक विशेश अदालत के द्वारा बहुच चर्चित श्रीजन खोटाली के मामले को लेकर ततकालिन बैंक प्रबंध को निया जिसके बाद उन्हें नयाएक हिरासत में लेकर जेल भेज दिया गया है मदोर भंधार करके फिल्म में दिखेगी बिहार की आईशा मदोर भंधार करके फिल्म इंडिया लॉगडाउन काफी समय से सुर्खियों में थी अला कि अब इस फिल्म के रिलीज होने का डेट एलान कर दिया गया है बता दे कि ये फिल्म 2 दिसंबर 2022 को OTT प्लैटफॉर्म Z5 पर रिलीज की जाएगी बताते चले कि इस फिल्म के कहानी में चार मुख्य किरदारों की अलग-अलग कहानी है भारत में लगे lockdown की कहानी को बया करती है जुसमें बिहार की राज़ानी पटना की एक्रिवस ऐसा ऐसेमन सेक्स वर्कर का रोल प्ले कर रही है जो इस फिल्म में यहां बताते नGod contract की क्या दूरदशा रहती है आपकी जानकारी के लिए बता दे कि ये फिल्म डॉक्टर जैनती लाल गड़ा द्वारा प्रस्तूती और भंडार कर एंटर्टेन्मेंट प्रनव जैन के द्वारा किया गया है पटना एरपोर्ट पर लगेगी Cat 1 Approach Light बिहार में बढ़ते थंड से होते कुहासे को देखते वे पटना एरपोर्ट के रनवे पर विमानों की लैंडिंग चमता में व्रिधी करने के लिए Cat 1 Approach Light लगाई जाएगे इस लाइड के लगाने से एरपोर्ट पर नियुनत विजिबिलिटी आविशकता 1000 मीटर से घट कर 700 मीटर हो जाएगी और इसे लैंडिंग की छमता में व्रिधी होगी इसके साथ ही प्रमणली आयुक्त कुमार रवी की अध्यक्षता में एक बैठल आयूजित की गई जिसमें पतना और बीटा एरपोर्ट की सुरक्षा विमान लैंडिंग वह अन्य मुतों पर विस्तार पुर्वक चर्चा की गई है इसके साथ ही यह अभी कहा गया है कि फ्लाई की सुरक्षा को देखते वे समय समय पर आसपास के पेरो की छटाई भी की जाएगी बिहार की राजधानी पतना समेत यह 9 सहरों की हवा जहरी ली आज यानी सनिवार को नेशनल एर क्वालिटे इंडेक्स के ताजा आकडू के अनुसार बिहार में पतना दर्भांगा कटिहार समेत 7 सहरों की हवा 300 AQI के पाड़ पाई गई है सबसे खड़ाब हवा कटिहार का पाई गया है जहां सुभा 7 बजे का AQI 364 पाई गया था वही अगर राजधानी पतना की बात करे तो यहां AQI 300 से जादा रहा इसी बीच राजे प्रदूशन नियंतरन की ओर से आविशक नर्देश दिये गए है जानकारी के लिए बता दे के आंकडू के अनुसार देश के 10 सरवाधिक प्रदूसे सहरों में 9 सहर बिहार के आते हैं इन दिन सोशल मीडिया पर काफी वाइरल हो रही है कुछ दिनों पहले ही जोति सिंग ने पवंस सिंग और उनके चाहने वारों पर पलटवार करते वे एक पोस्ट सेर किया जिसमें वो माती पर सिंदूर लगाए साधी सुदा महिला के लिबास में नजर आ रही है इस पोस्ट में उन्होंने लिखा है लोयलिटी के बारे में मुझसे बात नहीं कीजिए तो अच्छा होगा मैं आज भी कुछ लोगों के राज चुपाई बैठी हूँ जिन्होंने मिने नाम पर कीचर उचा रहा है इस पोस्ट के बाद लोगों के मन में कहीं सवाल उठ रह जिसके बाद अपके वल 13 उमिद्वार ही मैदान में खड़े हैं हाला कि नाम वापसे किते थे 20 नवंबर तक नरधारित की गई है वहीं चुनाव 5 दिसंबर को होगा और मदगरन 8 नवंबर को आयोजित किया जाएगा जानकारी के लिए बता दे कि जन 8 उमिद्वारों के न जंगल सफारी का उठाया लुट्व सनिवार यानि कि आज की सुबह उपमुक्य मंत्री तेश्वी यादव ने वी टी आर में करीब डेर घंडे तक जंगल सफारी का लुट्व उठाया इस तोरान उन्होंने हड़ी भड़ी वादियों को अपने मुवाइल फोन में कैद कि तो साथ ही खुद की सेलफी भी जानकारी के लिए बता दे कि उपमुक्य मंत्री तेश्वी यादव बीते दिन सुक्रवार की साम 9 बजे से वालमी की नगर में है जहां उन्होंने चंगल सफारी का ब्रहमन कर करीब सारे 9 बजे गंड़क बराज का नेरिक्शन करने का है जब उपमुक्य मंत्री तेश्वी यादव स्टार्टप जोन में जाएंगे पूर्व उपमुक्य मंत्री को मिला आवास खाली करने का नोटिस तो भड़के बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष डॉक्टर संच जैश्वाल के द्वारा मुक्य मंत्रें 30 कुमार पर जमकर भड़ास निकाली गई है उन्होंने कहा कि बिहार सरकार के दौरा बंगले को लेकर एक तरफ आकारवाई की जा रही है एक तरफ जहां बिहार सरकार के दौरा हमारे दोनों उपमुक्य मंत्रीयों रेनु देवी और तारकिशोर प्रसाद के साथ नेता विजय कुमार संहा को जल्द बंगला खाली करने के लिए नोटिस भेर जा रहा है उनसे जिर्माना वसूला जा रहा है तो वहीं दूसरी ओर जो नितीज कुमार के गुडगे हैं उनकी विधान परिसद की सदस्ता 6 मही ने पहले ही खत्म हो गई है लेकिन उनके बंगले को खाली करवाने के लिए को कुमार सर्वजीत ने कहा कि केंद्र से जरूरत के मुताबिक खाद नहीं मिल पाड़ी है जिसे किसानों की छती बर रही है वहीं राज्य की पैदावार भी इससे प्रभावित होगी वहीं समुद्दे पर केंद्र सरकार के मंत्री केंद्रिय रशायन एवं उर्वरक मंत्री मंसुख मांडवया के द्वारा टूइट कर कहा गया है कि देश में कहीं भी खाद की कमी नहीं हुई ऐसे जो भी खबरे चल रही है वो गलत है इसके साथ उन्होंने कहा कि किसान किसी के भ्रम में ना आए पूरे देश में खाद की आपूर्ती की जा रही है अस्विल ने रवी सास्त्री को दिया जवाब बलकि सारीरी की रूप से भी ठके वे थे, सभी को एक ब्रेक की आवशकता होती है, जैसे ही नियूजिलैंड श्रिंग्ला समाप्त होती है, हम बांगलादेश के दोरे पर जाएंगे, वहाँ लक्षमन नहीं होंगे चानिया बिहार में क्या है पेट्रॉल डीजल के रेट, बिहार में आज यानी सनिवार को पेट्रॉल डीजल के रेट लागू कियेगा, जिसके बाद राजधानी पटना में आज पेट्रॉल की कीमत 107.08 रुपे प्रती लीटर और डीजल की कीमत 94.05 रुपे प्रती लीटर निरधारित की गया है, पुर्णया में पेट्रॉल की कीमत 107.91 रूपए और डीजल की कीमत 94.64 रूपए प्रती लीटर है गया में पेट्रॉल की कीमत 118.31 रूपए और डीजल की कीमत 95.72 रूपए और प्रती लीटर नरधारित की गई है बता दे कि बिहार के जिस चले में पेट्रोल डीजल की कीमत सबसे कम है उसमें बेगु सराय जिलाश शामिल है। जहां पेट्रॉल की कीमत 106.93 रुपए और डीजल की कीमत 93.73 रुपए प्रती लीटर है। अनवर करीम खान, कुमार सौरफ, पवन कुमार, राजे सुन्थालिया, बावुलार मरांडी, अमरता कुमारी, कवीता कुमारी, मुतुर रंगिला। झालडू झालड हुए प्रती लीटर है।